Very good morning students, welcome back to my channel which is BioMee biology with me यानी मीनाक्षी के साथ। तो हम लोगों ने प्रीवियस क्लास में पढ़ा था बायोडाइवर्सिटी और क्लासिफिकेशन की नीड हमें क्यों है, क्यों हमें क्लासिफिकेशन करने की ज़रूरत पड़ी है और क्लासिफिकेशन क्या होता है। आज हम पढ़ेंगे कि एक क्लासिफिकेशन की जो कहानी है वो किस में पढ़ी जाती है। बायोलॉजिकल साइंस की एक फील्ड है या एक ब्रांच है जिसे हम कहते हैं Taxonomy. Taxonomy के अंदर हम पढ़ते हैं क्लासिफिकेशन के बारे में, ठीक है। तो आज हम पढ़ेंगे Taxonomy और Taxonomy की हिस्ट्री, ठीक है। Taxonomy, Taxonomy को हिंदी में कहते हैं हम वर्गीकी, ठीक है। हम Taxonomy में क्या पढ़ते हैं? The theory and the practice of classification, वो सब किस में पढ़ा जाता है? Taxonomy में पढ़ा जाता है, ठीक है। Theory and practice of classification वो किस में पढ़ा जाता है? Taxonomy में पढ़ा जाता है। Taxonomy जो है one of the oldest field of biological science, ठीक है। बहुत पुरानी ब्रांच है, बहुत पुरानी फील्ड है जिसके अंदर हम ये पढ़ते हैं कि क्लासिफिकेशन किस तरह से किया जाता है, क्लासिफिकेशन की क्या-क्या थ्योरीज है, प्लस क्लासिफिकेशन का क्राइटेरिया क्या रखा जाता है, इन सब के बारे में हम कौन सी फील्ड में पढ़ते हैं? Taxonomy फील्ड में पढ़ते हैं, ठीक है। तो जब हम बात करते हैं Taxonomy का, और मैंने आपको बताया कि ओल्डेस्ट फील्ड है, प्रिमिटिव जो मैन थे उन्होंने भी क्या किया था, क्लासिफिकेशन शुरू किया। कैसे किया क्लासिफिकेशन? उन्होंने प्लांट्स और एनिमल को अपने इकोनॉमिकल यूज़ के अकॉर्डिंग ग्रुप्स में डिवाइड करना शुरू किया, क्लासिफाई करना शुरू किया। कैसे? एक सिंपल सी बात है, कहते हैं ना कि, अ, necessity is the mother of invention. जब उन लोगों को महसूस हुआ कि भाई इस तरह से क्लासीफाई करना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज़ हमें पता ही नहीं रहेगा कि कौन सी चीज़ हमारे लिए यूज़फुल है और कौन सी चीज़ नहीं है, ठीक है। प्लांट्स को और एनिमल्स को ग्रुपिंग करना शुरू किया, डिवाइड करना शुरू किया कि कौन से हमारे लिए यूज़फुल है, हमें किस तरह से फ़ायदा पहुंचाते हैं, कि ये हमें फूड दे रहे हैं, कि ये हमें इनकी वजह से हमें फर्नीचर मिल रहा है, कि ये एनिमल्स जो है इनसे हमें एग मिल रहा है, कि दूध मिल रहा है। तो उन्होंने इस तरह से क्लासीफाई करना शुरू किया इकोनॉमिकल यूज़ के अकॉर्डिंग। ये काम कब से चला आ रहा था? प्री हिस्टोरिक टाइम की बात कर रही हूँ मैं। लेकिन जैसे जैसे धीरे धीरे टाइम बीतता गया तो क्या हुआ कि उनके पास साधन बढ़ने लगे, चीज़ों की स्टडी करने के लिए आपके पास में और ज़्यादा चीज़ें उपलब्ध हुई या आपके पास थी, जिसकी वजह से क्या हुआ, सिस्टमेटिक ढंग से स्टडी करना शुरू किया गया। तो फर्स्ट सिस्टमेटिक स्टडी करने के बाद जिसने क्लासिफिकेशन किया वो था हमारा एरिस्टोटल। एरिस्टोटल ने सबसे पहले सिस्टमेटिक ढंग से एनिमल्स की स्टडी करी और उसके बाद उन्होंने एनिमल्स का क्लासिफिकेशन किया। इसीलिए एरिस्टोटल को कहा जाता है the first father of taxonomy, या कह, कह सकते हैं हम कि फाउंडर ऑफ एंशिएंट Taxonomy. कौन है? एरिस्टोटल है। ठीक है, कौन है? एरिस्टोटल। ठीक है, तो एरिस्टोटल ने क्या किया, 500 से भी ज़्यादा एनिमल की स्पीसीज पे स्टडी करी, उनका डेटा कलेक्ट किया और उसके बाद उन्होंने एनिमल्स को दो ग्रुप में डिवाइड किया, दो ग्रुप में क्लासिफाई किया। ठीक है, तो एरिस्टोटल ने एनिमल्स को दो ग्रुप में डिवाइड किया। ठीक है, अब जब मैं आपको बता रही हूँ कि उन्होंने सिस्टमेटिक ढंग से स्टडी करी एनिमल्स की, तो उन्होंने अपने क्लासिफिकेशन का क्या बेस रखा, किसके आधार पर उन्होंने एनिमल्स को दो ग्रुप में डिवाइड किया, वो बेस था ब्लड का कलर। हमारे खून का रंग कैसा होता है? रेड होता है। रेड क्यों होता है? क्योंकि हमारे ब्लड में क्या होता है, आरबीसीज होती हैं, रेड ब्लड कार्पसल्स होती हैं, जिनकी वजह से हमारा ब्लड का कलर कैसा होता है, रेड होता है। तो इन्होंने एनिमल्स को किस तरह से डिवाइड किया कि जिसके अंदर आरबीसी है वो दूसरे ग्रुप में और एक वो ग्रुप बनाया जिसमें आरबीसी नहीं है। ठीक है, ब्लड कलर के बेस पे इन्होंने एनिमल्स को दो ग्रुप में डिवाइड किया। फर्स्ट ग्रुप है आपका एनाइमा, ठीक है, सेकंड ग्रुप आता है आपका एनाइमा। एनाइमा में एरिस्टोटल ने रखे उन एनिमल्स को जिनके अंदर आरबीसी होती है, ठीक है, जिसके अंदर आरबीसी प्रेजेंट है और जिसमें आरबीसी नहीं है उनको किसमें रखा एरिस्टोटल ने, एनाइमा में। ठीक है, ठीक है, तो आरबीसी किसमें प्रेजेंट होती है, जितने भी वर्टिब्रेट्स हैं उनके ब्लड का कलर कैसा होता है, रेड होता है, उनके ब्लड में आरबीसीज होती हैं। वर्टिब्रेट्स का मतलब होता है जिनके शरीर में नोटोकॉर्ड या बोल सकते हैं वर्टिब्रल कॉलम होता है, वो क्या कहलाते हैं, वर्टिब्रेट्स कहलाते हैं। और इसको सिंपल में क्या बोल सकते हैं कि जिसके अंदर रीढ़ की हड्डी होती है वो क्या कहलाते हैं, वर्टिब्रेट्स कहलाते हैं, जिसको हिंदी में हम कहते हैं कशेरुक। ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे हम क्या ले सकते हैं वर्टिब्रेट्स में? रैट है, रैबिट है और ह्यूमंस है, ठीक है, एटसेट्रा, ठीक है। एनाइमा जिसके अंदर आरबीसी नहीं है वो क्या कहलाएँगे? जिसमें आरबीसी है वो क्या कहलाते हैं? वर्टिब्रेट्स। तो जिसमें आरबीसी नहीं है वो क्या कहलाएँगे? इनवर्टिब्रेट्स, ठीक है। और इनवर्टिब्रेट्स को हिंदी में क्या कहते हैं? अकशेरुक। तो इनवर्टिब्रेट्स कौन से होते हैं? आपके इंसेक्ट्स हैं, स्पाइडर हैं, स्टारफिश है, सी अर्चिन है, ये सब क्या कहलाते हैं? आपके इनवर्टिब्रेट्स कहलाते हैं। तो ये क्लासिफिकेशन दिया था एरिस्टोटल ने एनिमल्स का, ठीक है, कि एनाइमा बनाया और एनाइमा बनाया और ब्लड का कलर कैसा होता है उसके बेस पे उन्होंने दो ग्रुप में डिवाइड कर दिया। तो एरिस्टोटल ने सबसे पहले, अ, सिस्टमेटिक ढंग से स्टडी करके क्लासिफिकेशन की नींव रखी थी, इसीलिए उन्हें क्या कहा जाता है? फाउंडर ऑफ Taxonomy या फर्स्ट फादर ऑफ Taxonomy कहा जाता है, ठीक है। ये तो बात हुई हमारे एनिमल्स की। अब बात आती है हमारे प्लांट्स का क्लासिफिकेशन कैसे किया गया। प्लांट्स का भी क्लासिफिकेशन तो किया होगा ना। प्लांट का क्लासिफिकेशन किसने किया? एरिस्टोटल के ही एक स्टूडेंट थे जिनका नाम है थियोफ्रेस्टस। तो थियोफ्रेस्टस ने क्या किया? प्लांट को क्लासिफाई किया, अलग-अलग ग्रुप्स में डिवाइड किया प्लांट को उनके साइज के अकॉर्डिंग। तो फर्स्ट प्लांट क्लासिफिकेशन किसने दिया था? थियोफ्रेस्टस ने दिया था, ठीक है। तो फाउंडर ऑफ, तो founder of ancient plant taxonomy कौन है? थियोफ्रेस्टस, ठीक है, वो है थियोफ्रेस्टस। इन्होंने प्लांट्स को क्या किया? साइज के अकॉर्डिंग उनको चार ग्रुप में डिवाइड किया था। तो फोर ग्रुप्स कौन से थे? फर्स्ट था हर्ब, सेकंड था अंडर श्रब, थर्ड था श्रब एंड फोर्थ ग्रुप है आपका ट्रीज का, ठीक है।
तो ये था हमारा प्लांट क्लासिफिकेशन जो पहली बार किया गया था थियोफ्रेस्टस ने, एंशिएंट टाइम में जो किया गया था, प्री हिस्टोरिक टाइम की बात कर रही हूँ। तो फर्स्ट टाइम जो, अ, प्लांट क्लासिफिकेशन किया गया था वो थियोफ्रेस्टस ने किया था, ठीक है। एरिस्टोटल ने एनिमल क्लासिफिकेशन किया, वो क्या थ्योरी रखी, क्या बेसिस रखा, कितने एनिमल को क्लासिफाई किया, कौन-कौन से ग्रुप बनाए, कौन-कौन से वर्टिब्रेट्स को, अ, स्टडी करी, कौन से इनवर्टिब्रेट्स को स्टडी करी, इन सब के बारे में उन्होंने अपनी एक बुक में लिखा। उस बुक का नाम है हिस्टोरिया एनिमेलियम, ठीक है। ये बुक लिखी थी एरिस्टोटल ने। हिस्टोरिया एनिमेलियम एरिस्टोटल ने इस बुक को लिखा था जिसके अंदर उन्होंने अपने द्वारा किए गए जितने भी एनिमल्स थे जिनको उन्होंने क्लासिफिकेशन किया, जिनकी उन्होंने स्टडी करी, सिस्टमेटिक ढंग से जिसकी उन्होंने स्टडी करी, वो सब उन्होंने किस में लिखा, इस बुक में लिखा, ठीक है। अब बात आती है कि ये तो बात हुई एनिमल क्लासिफिकेशन की। अब थियोफ्रेस्टस ने भी अपने क्लासिफिकेशन की जो थ्योरीज थी वो किस में, अ, लिखी थी, उन्होंने भी दो बुक्स लिखी हैं। थियोफ्रेस्टस ने किसको क्लासिफाई किया था, प्लांट्स को किया था, ठीक है। तो, तो इनकी बुक का नाम था हिस्टोरिया प्लांटेरम और सेकंड बुक का नाम था इंक्वायरी इनटू प्लांट्स, ठीक है। तो फर्स्ट बुक का नाम है आपका हिस्टोरिया प्लांटेरम और सेकंड बुक का नाम है इंक्वायरी इनटू प्लांट, ठीक है। इसमें उन्होंने अपने प्लांट क्लासिफिकेशन की थ्योरी और क्राइटेरिया लिखा था, ठीक है, कि कितने प्लांट्स को उन्होंने क्लासिफाई किया, कितने प्लांट्स की उन्होंने सिस्टमेटिक स्टडी करी, वो सब इन्होंने अपनी बुक्स में लिखा था, ठीक है। तो ये बात तो हो गई हमारे प्लांट्स की और एनिमल्स की। और थर्ड हमारा लिविंग क्या कहलाता है, माइक्रोब्स या माइक्रो ऑर्गेनिज्म। एक साइंटिस्ट थे एंटनी वॉन ल्यूवेनहॉक, जिन्होंने इनिशिएटिव लिया या जिन्होंने सबसे पहले माइक्रोस्कोपिक स्टडी स्टार्ट करी, वो किसने करी थी माइक्रोब्स की, एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक। इसीलिए इनको क्या कहा जाता है, फादर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी। माइक्रोबायोलॉजी में किसकी स्टडी की जाती है, माइक्रोब्स की स्टडी की जाती है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में पढ़ा जाता है, ठीक है। तो फाउंडर ऑफ माइक्रोबायोलॉजी कौन है, एंटनी वॉन ल्यूवेनहॉक, ठीक है।
इन्होंने सबसे पहले माइक्रोस्कोपिक स्टडी स्टार्ट करी थी माइक्रोब्स की, माइक्रो ऑर्गेनिज्म की। जितने भी टैक्सोनॉमिस्ट थे उनको एनाटॉमिकल जो डेटा मिले वो किसकी वजह से मिलना शुरू हुआ? एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक की वजह से। इन्होंने इनिशिएटिव लिया था, माइक्रोस्कोपिक स्टडी करना शुरू किया, माइक्रोस्कोप जो है वो इन्वेंट किया, जिसकी वजह से हमें ईजी वे में माइक्रोब्स के बारे में पता चलने लगा। इतने सारे माइक्रोब्स हैं, एक तो वो दिखते नहीं तो हमें पता कैसे चलेगा? प्लांट्स और एनिमल्स तो दिख रहे हैं हमें कि ये एक्सटर्नल फीचर्स के ये हैं, जब हम उसको थोड़ा सा देखें, काट छाट के देखते हैं तो उनकी हमें इंटरनल स्ट्रक्चर भी पता चल जाती है। लेकिन माइक्रोब जो पहले दिखते नहीं हैं तो उनकी स्टडी करना तो बहुत मुश्किल है। तो उसको स्टडी करना या उसको सिस्टमेटिक ढंग से किस तरह से स्टडी की जा सकती है वो बताया हमें एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने। इनकी वजह से माइक्रोब्स का एनाटॉमिकल डेटा कलेक्ट होना शुरू हुआ, जिसकी वजह से उन्हें अलग-अलग ग्रुप्स में क्लासीफाई किया गया। ठीक है, माइक्रोबायोलॉजी फील्ड को इसी वजह से इस्टेब्लिश किया गया ताकि हम माइक्रोब्स की अच्छे से स्टडी कर सकें। ठीक है, ताकि हमें पता चल सके कि ये हमारे फ़ायदे के हैं और ये हमें नुकसान पहुंचाते हैं। ठीक है, तो ये तो बात हुई हमारी Taxonomy की हिस्ट्री की। प्री हिस्टोरिक टाइम से चला आ रहा है तो उन्होंने अपने अपने हिसाब से उसे क्लासीफाई किया कि क्लासिकल एम क्या रहा होगा Taxonomy का। ठीक है, जितने भी प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, उनको क्या किया जाए, उनको सबसे पहले आइडेंटिफाई किया जाए और उनका नाम रखा जाए ताकि हमें पता रहे कि इस प्लांट का, इस एनिमल का ये नाम है। और उसके बाद सेकंड एम क्या रखा गया कि इनको डिस्क्राइब किया जाए। ठीक है, तो फर्स्ट एम था कि जितने भी प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, जिन्हें वो लोग जानते थे, उन लोगों ने क्या किया, उसे सबसे पहले नाम देना शुरू किया। पहला क्या एम था उनका क्लासिफिकेशन करने का कि इनको नाम दिया जाए, नॉमेनक्लेचर किया जाए, है ना। नॉमेनक्लेचर को बोलते हैं हम नामकरण। ठीक है, सेकंड जो एम था वो ये था कि उसको उनके जो कैरेक्टर्स हैं उनको क्या किया जाए, डिस्क्राइब किया जाए, ताकि हमें पता रहे मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स क्या हैं इनके, एनाटॉमी क्या है, इनके बारे में हमें पता चल सके, ताकि उसके अकॉर्डिंग हम प्लांट्स को या एनिमल्स को डिस्क्राइब कर सकें। तो सेकंड एम क्या था हमारा कि उसे डिस्क्राइब करें, उसको कैरेक्टराइजेशन किया जाए। ठीक है, तो ये दो एम थे हमारे क्लासिफिकेशन के, यानी इसे कह सकते हैं हम ये क्लासिकल एम थे जब से ये क्लासिफिकेशन शुरू हुआ। अब बात की जाए कि Taxonomy के अंदर क्या-क्या पढ़ा जाता है, तो Taxonomy क्या है, तो हम बोल सकते हैं तो taxonomy is the science of identification, naming, describing and classifying organism and includes all plants, animals and microorganism of the world. संसार के जितने भी प्लांट्स हैं, एनिमल्स हैं, माइक्रोब्स हैं, उनको क्या किया जाए, सबसे पहले आइडेंटिफाई किया जाए, सेकंड उनका नाम दिया जाए, नेमिंग की जाए उनकी, सेकंड उनको कैरेक्टराइजेशन किया जाए उनका, थर्ड उनका क्लासिफिकेशन किया जाए। ये सारा काम किस में होता है, Taxonomy फील्ड में होता है, Taxonomy ब्रांच के अंदर किया जाता है। ठीक है, तो ये तो कहानी हुई हमारी Taxonomy की। नेक्स्ट क्लास में हम लोग पढ़ेंगे कि क्लासिफिकेशन के और क्या-क्या पॉइंट्स हैं, किस तरह से एनिमल्स की, प्लांट्स की और सिस्टमेटिक ढंग से स्टडी की गई, क्या डेवलपमेंट हुआ Taxonomy फील्ड में, ये पढ़ेंगे हम नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, यदि इस लेक्चर में या इस जो आज हमने पढ़ा इसमें यदि आपको कोई प्रॉब्लम हुई हो, कुछ चीज़ समझ में नहीं आई हो, तो आप मुझे मेल कर सकते हैं या मुझे आप कमेंट बॉक्स में मैसेज करके बता सकते हैं। Till then take care, thank you.